मेरे साथ बोलिये बारत मता की बारत मता की मंच पर उपस्तित हम सब के प्रियनिता और देश के और दुनिया के सबसे अधीक लोग प्रियनिता आदनिया मोदी जी हमारे प्रिय अध्यक्स सन्मानिय नड़ा जी मंच पर उपस्तित भारतिय जनता पार्टी का नेत्रुतो गण और आज ही सभागार के अंदर आये हुए देश भर से आये हुए लगु भारत के रूप में हम सब के सामने विराजित देश के सभी कारेकरता भाहियो बेनों को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआते हुए वित्रोय हमारा राष्ट्री अधिवेशन ये विश्त्रूत राष्ट्री अधिवेशन चुनाव की दहलीज के समय पर हो रहा है इस राष्ट्री अधिवेशन के अनेक नहीतार्थ राष्ट्री अधिवेशन प्रधान मंत्री जी मोदी जी के विक्सित भारत के स्वप्न को आगे बढ़ाने का संकल्प लेकर हम सब यहां से देश भर में वापिस जाएंगे इस अधिवेशन के बाद 2047 का भारत कैसा होगा इसका मोदी जी का संदेश लेकर हम हर कॉंसिटेंसी में जाएंगे और कुछी दिनों में देश की जनता ये निर्णे करने वाली है कि आने वाले पांच साल इस देश के सासन की धुरा किस पार्टी के हाथ में होगी कि इस व्यक्ति के हाथ में होगी मगर पूरे देश में कहीं पर भी संसय नहीं है प्रस्टन चिन्ह नहीं है देश ने ताई किया है कि मोदी जी फीर से एक बार इस देश के प्रदान मंति बनेंगे साथियो 75 साल में इस देश ने 17 लोगसभा के चुनाव देखे हैं 22 सरकारे देखी है 15 प्रदान मंति देखे हैं देश ने जितनी भी सरकारे आई अपने अपने समय में हर सरकार ने समयानुकुल विकास करने का प्रयास किया है मगर आज मैं कोई confusion के बगर कह सकता हूँ कि समगरता से विचार हर क्षेत्र का विकास और हर व्यक्टी का विकास करने का काम केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी के 10 साल में हुआ है नरेंद्र मोदी जी के 10 साल के अंदर देश सुरक्षित हुआ देश समरुद्धी की और आगे बड़ा 60 करोड घरीब जो आजादी के 75 साल तक 70 साल तक अपने आपको विकास की प्रक्रिया के बाहर मानते थे उसको मालूम ही नहीं था कि देश आजाद हुआ लोगतंत्रा आया मुझे क्या मिला मेरा क्या हिस्सा भाई और बैनों 60 करोड घरीबों को घर देना घर में घैस का सिलिंडर देना पीने का पानी का कनेक्षन देना बिजली पोँचाना सोचा ले देना पाँच किलो अडाज घरीब को फ्री अब कोश मुख्ट में देना और पाँच लाग तक का स्वास्त का उसका खर्चा भी सरकार ने उठाए आज ये साट करोड घरीब अपना बैंक अकाउंट भी रखते हैं और डिजिटल इंडिया से एक घरीब महिला अपनी सबजी भी परचेस कर पाती है सबजी भी घरीब करती है इन लोग के जीवन में सतर साल तक जो सारी अभाव था वो अभाव को एक ही दस साल में समाप्त करने का काम हमारे प्रियनिता नरेंद्र मोदी जी ने किया है आज है साथ करोड लोग अपने आपको देश के लोकतंत्र से जुड़ा हुआ पाते हैं आज है साथ करोड लोग हमारे सम्विदान की सार्थक्ता को महसूस कर रहे हैं दस साल में इतना बड़ा प्रिवतना है दलीत आदिवासी और पिछडा समाज उसको वोट बैंक के नाते हैं एक कॉंग्रेस और इंडी एलाइंस वालों ने उपियोग तो बहुत किया पहली बार उनको सन्मान और इस्सेदारी देने का काम भारती जन्ता पार्टी की नरेंद्र बोधी सरका है पहली बार पहली बार ये देश का गवरव पुरी दुनिया ने महसूस किया दुनिया में भारत के लोग कही पर भी जाते हैं कही पर भी दुनिया में आप चले जाओ पूछेंगे मोदी के भारत से आते हो ना ये पहचान दुनिया में विश्व में खड़ी करने का काम हमारे नेता नरेंडर मोदी जी ने किया है और मैं आज बताता चाहता हूं मित्राब को कि 140 करोड की जंता ने पहली बार महान भारत का स्वपन देखने का सहास नरेंद्र मोधी जी ने दिया है नकेवल महान भारत का स्वपन देने का सहास उस्वपन को सिध्धी में परिवर्ति करने के लिए सामूही पुरुसार्थ करने का मन भी नरेंद्र मोधी ने बनाया है और पूरे देश के सामने एक लक्स रखा कि 2047 में भारत पूर्ण विक्सित भारत होगा आत्म निर्बर भारत होगा गुलामियों की निसानियों से मुक्ट भारत होगा यह संकल्प पहली बार 140 करोड की जंता के सामूही संकल्प के माध्यम से आज विश्व के सामने उभर कर आया है और यह संकल्प का एकनोलेजमेंट भी पूरा विश्व कर रहा है मित्रो मोदी जी ने दस साल के अंदर कई सिद्धिया प्राप्त की है घरिबी से मुक्ती ब्रश्टाचार से मुक्ती जातिवाद से मुक्ती परिवारवाद से मुक्ती तुरुष्टी करण से मुक्ती इस देश का लोकतंत्र कई सालों तक ब्रष्टाचार, जातिवाद, परिवारवाद और तुरुष्टी करण के नासुरों से घ्रसीत रहा नरेंद्र मोदी जी ने पहली बार ब्रष्टाचार, जातिवाद, परिवारवाद और तुरुष्टी करण की रादनिति को समाप करकर पोलिस्टिक्स और परफोर्मंस को एस्टाबिलीज करने का काम नरेंद्र मोधी जीने की नरेंद्र मोधी जीने अपने करतर्व्य से अपने करतूत्व से देश की पूरी जनता को एक सामुहिक हिन भावना थी इस सामुहिक हिन भावना को एक मास इन्फियारिटिक कॉंप्लेक्स को समाप्त करकर हम भी कर सकते हैं हम ही करेंगे एक घवरव के साथ दुनिया के सामने किया नरेंद्र मोधी जीने पहली बार इस देश को गुलामी के प्रतिकों से मुक्ति दिलाने का हवान किया ये शुरुवात आजादी के दूसरे दिन होनी तही थी परन्तु जब तक कॉंग्रेस रही जब तक इंडिये लाइंस वाले रहे इसकी कलपना भी नहीं की मोधी जीने गुलामी के प्रतिकों से मुक्ति के लिए पंद्रा अगस को लाल किले की प्राचिर से हावान किया उग्रवाद और आतंकवाद नकसलवाद इस देश को चार दसक से परिसान करता है मोधी जी के 14 से 24 के कारेकाल में उग्रवाद और आतंकवाद और नकसलवाद अपनी अंतीम सांसे गिंडा है मैं देश की जन्ता को कहना चाता हूँ मोधी ठ्री में ये देश पूनत है आतंकवाद उग्रवाद और नकसलवाद से मुक्तो कर सांत और समरुद्ध भारत बनने की गिसा में आगे बहुत भाई और बेनों मोधी जी के सासन ने कई विरोदा भास खतम कर दिया एक समग्रता से सोतने वाला नेतर्त्व एक निती के अंधार पर चलने वाला नेतर्त्व एक यूगद्रश्टा नेतर्तव किस तरग से काम करता इसकी मिसाल काएम की हैं पूरे आजादिक से अने कालखन लिए सरकारों की मिमान सा इसी nós इस चरकार किसानों की सरकार है या उद्द्वियोग्पति OCT रेकी यह सरकार किसान कल्यान करेगी या इकोनोमी को आखें बढ़ाएगी मोदी जी teaching ये बता दिया किसान का ल्यान भी हो सकता है और अर्थ तंत्र भी पड़री पर आ सकता है दुनों की बीच में कोई विरोधाबास ने ये सालों तक बहेश का बटवारा रहा ये सरकार गाउं की है या सहरों की ये भी विरोधाबास रहा या तो आप गाउं का विकास कर सकते हो या सेहर का कर सकते हो मोदी जी ने ये भी सीध कर दिया घाउं दुनिया में सबसे अच्छे घाउं बन सकते हैं घाउं से कोई पलाय नहीं होगा और सेहर भी दुनिया में सबसे सुविदा पूर्ण सेहर बन सकते हैं स्मार्ट सीधी बन सकते हैं यह सीध दिखिया गरीब कल्यान और अर्थतंत्र का विकास दोनों के बीच में भी बहुत बहस्त चलिए कई बार कई सरकार कई अर्थसास्त्री कई पंडी कहते रहे कि जो अर्थतंत्र का विकास करना है तो गरीब कल्यान को छोड़ना पड़ेगा मैं आज सब के सामने कहना चाहता हूं हर किसान को हर साल 6,000 रुपया देना हर गरीब को सभी प्रात्मिक सुविदाएं एक साथ दे देना और अर्थतंत्र को ग्यारावे नंबर से पांचवे नंबर पर ला देना वो मोदी जी ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता है बाई और बेनों, आज एक संदेश लेकर जाईएं यहां से, 130 करोर की, 140 करोर की जंता के बीच में, मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री देश की जंता बनाए, हमारा अर्थ तंत्र भी तीसरे नंबर पर आ जाएगा, इसंदेश लेकर हम नहीं जाने हैं। इसी तरह से, इसी तरह से एक ध्वंद चालू रहा हैं, कि विदेश निती, अगर दुनिया को मित्र बनाना है, तो देश की सुरक्सा में थोड़िया बहुत कॉंप्रोमाईज करना पड़े हैं। सरहत की सुरक्सा, देश की सुरक्सा हमारी सबसे पहली प्रायोरिटी है। और आज ये करने के बाद, देश को सुरक्सित करने के बाद, मोदी जी ने भारत को विश्व मित्र के रूप में प्रस्तापित किया, वसुदेव कुटुम्बम का हमारा सुत्र को उन्होंने नीच मित्रो इंडी एलायंस और कॉंग्रेस पार्टी इसकी देन थी कि इस देश के लोगतंत्र की स्पिरीट को खतम कर दिया देश के लोगतंत्र को ब्रश्टाचार, परिवारवाद, तुरुष्ट्री करण और जाती वाद से कलर्ड कर दिया कभी भी स्वतंत्र रूप से जन्मत उभर करना आए इस प्रकार की लोगतंत्रिक व्योस्ता करने में परिवारवादी पार्टिया लगी रही मोदी जी ने दसी साल में ब्रश्टाचार, परिवारवाद, तुरुष्टी करण और जाती वाद को समाप्त करकर विकास की रादनिती को मध्यबिंदू में लाया जिसको देश की जन्ता ने सिका रहा है मित्रो आज, मैं आज आप सब के माध्यम से करोडो भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरताव को कहने आया अगला चुनाव दो खेमे पड़े हुए हैं महा भारत के युद में जैसे पांड़ों और कवरों के खेमे पड़े थे इसी तरह चुनाव के पहले दो खेमे पड़े हैं एक खेमा है मोदी जी के नेत्रत में बीजेपी के नेत्रत में एंडिये का घट बंधन और दूसरा है कॉंग्रेस के नेत्रत में सारी परिवारवादी पाटियों का इंडि एलायंस देश को ये दोनों में से एक को चुनना है इंडि गट बंधन एक घमंडिया गट बंधन ब्रश्टाचार परिवारवाद और तूसरी करण की राजनिति का पोशक और भाजपा और एंडिये का गट बंधन राश्ट्र प्रथम के सिद्धांत पर चलने वाला गट बंधन है देश की जनता को ताई करने वाला करना है ये परिवारवादी पार्टियां चाहिए ये ब्रश्टाचार की पोशक पार्टियां चाहिए तूस्ट्री करने वाली पार्टियां चाहिए और देश के लिए जान नौचावर करने के लिए तैयार भारतिय जनता पार्टी चाहि मित्रो यह जो एलाइंस हुआ है एलाइंस ऐसे ही नहीं होता है एलाइंस जब सोच समान हो विचार समान हो सिद्धान समान हो तब होते हैं यह इंडी ऐलाइंस जो बना है ये पूरा का पूरा इंडी अलाइंस कॉंग्रेस के नित्रूतों मैं आज आपको कह सकता हूँ इस देश में ब्रस्टाचार की जनत कॉंग्रेस पार्टी है और इस देश में ब्रस्टाचार का बोशन भी कॉंग्रेस पार्टी ने किया है वित्रदज साल UPA के ले लिजिये कोल ब्लोक अबंटन कॉमन बेल्ट गेम का घोटाला तूजी घोटाला सारदा चिटफन का घोटाला हिमाचल में सेवो की बिकृ का घोटाला आयनेख्स मीडिया का घोटाला एर शेल मेक्सिक का घोटाला अंत्रीक्स दिवास का गोटाला लेंड फॉर्ट जॉब का गोटाला पंचकुला और घुडगाउं में बुमी आबंटन का गोटाला जम्मु कस्मीर क्रिकेट एसोसेशन का गोटाला एंब्रेयर डिल बेजिक ट्रेनर विमान में गोटाला हॉक एरक्राप खडिदी में गोटाला सब्मरीन का गोटाला ओगस्टा वेस्टलेंड का गोटाला बोफोर्स का गोटाला जीप गोटाला मारूती गोटाला और गोपाल घेसकान से चंदा उगाहने का गोटाला कि कॉंग्रेस पार्टी हमारे यहां ऐसा कहते थे कि किसी भी तत्व का व्याब आकास भूमी और पाताल तक होता है मगर इन्हों ने तो आकास से भी आगे जाकर अंत्रिक्स में भी गोटाला किया भूमी से आगे जाकर पाताल में खदानों का भी गोटाला किया और समंदर को भी नहीं छोड़ा, वहां सब्मरीन का भी गोटाला कर दिया, जब, नल, थल, अंत्रीक्स, हर जगे एक कॉंग्रेस ने गोटाले किये, और इंडी एलाइंस का नित्रुत्वा कॉंग्रेस के हाथ ने, मैं देश की जनता कोई कहना चाहता हूँ, किस प्रकार की सर अंग्रेस है, और दूसरी और तेईस-तेईस साल से राज्य सरकार और केंद्र सरकार में मुख्या रहने के बाद भी हमारे विरोधी भी एक कानी पाई का अरोप न लगा सके, ऐसा नेत्रुत्वा नरेंडर मोधी करने, देश की जनता ने, मित्रो, देश की जनता ने ये ताई करना है, कि देश का भविश्य ये ब्रश्ट्राचारियों के हाथ में सौपना है, या नक्सिक प्रामानिक व्यक्ति, जिस प्यार दुस्बन भी आरोप नहीं कर सकते, ऐसे नरेंदर मोधी जी को सौपना है, और मित् एक कहावत है, बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां भी सुभान अल्ला, जब कॉंग्रेस पार्टी इतना ब्रश्टाचार करती है, तो साथी बला क्यों बाकी रहेंगे, आम आदमी पार्टी, आपकारी जकात का गोटाला, लोगों के उपचार में मौला क्लिनिक का गोटाला, डेर सारे गोटाले किया, लोगों के मेडिकल टेस्ट करने में भी गोटाला किया, और आज उनका सारा नेतुर्त्वा कॉट से भागता है, कॉट से भागता है, एजंस्यों से भागता है, जारखण में एक MP के घर से साड़े 300 करोड रुप्या जब्त होता है, 36 गड में महादेव के नाम से जुवा खिलाने का एक घोटाला आता है, DMK के मंत्रियों के घर से करोडो रुप्या बरामद होता है, तुनुमोल कॉंग्रेस के मंत्रियों के घर से अनेक करोड रुप्या, पचपन करोड ते एकी स्तान पर से मिलता है, अनेक करोड रुप्यो का सेंकडो करोड के गुटा ले बाहर है और लालु जी सजा अपता है और अभी भी एक एक नई नई ब्रश्टाचार की एफायर उन पर हो रही है इत्र पूरा इंडी एलायंस एक कॉंग्रेस पार्टी के नेत्रुतों में गमंडिया गट बंदन ये पूरा ब्रश्टाचार स ये ब्रश्टाचार के दूसर्ण को समाप्र करने वाले नरेंद्र मोदी जी को मेंडेट देना है या ब्रश्टाचार ही जिनका धर्म है ऐसे इंडी एलायंस को मत देना है, ये देश्ट की जनता ने के, मित्रो परिवारवाद, अभी धेर सारे पत्रकार, कुछ मीडिया चैनल, इंडी एलाइंस, इंडी एलाइंस, बड़ा चलेंज, बड़ा चलेंज, बड़ा चलेंज, बड़ा चलेंज, अगर मुझे कोई कहे, कि इंडी एलाइंस क्या है तो मैं इसकी एक ही व्याख्या करता हूँ साथ परिवारी परिवारवादी पार्टियों का घटबंधन इंडी एलाइंसे इससे ज्यादा कुछ नहीं है जो अपनी पार्टी के अंदर डेमोक्रेसी नहीं स्थापित कर सकते वो देश की डेमोक्रेसी की रक्सा नहीं कर सकते ये देश की जंता को आपकी पार्टी लोक्तांत्रिक पार्टी नहीं है आपकी पार्टिया लोक्तांत्रिक पार्टिया नहीं है आप देश के लोक्तांत्र का रक्सा नहीं कर सेथे एक और मोदी जी के नित्रुत में डेवलप्मेंटल एलायंस है और दूसरी और राहूल जी क नेत्रुतों में dynastic alliance है democratic alliance developmental alliance और dynastic alliance के बीच में देश की जनता को पसंद करना है मुझे विश्वास है कि एक और मोधी जी देश के और गरिबों के विकास के लिए काम करें और दूसरी और अपने परिवार की चिंता करने वाली पार्टिया है देश निश्ची तुरूप से विकास की राधनिती करने वाली भारती अजनता पार्टी और NDA को सिलेक्ट करेगी इसका मुझे पुरा विश्वास देखें साब इनके राधनिती में उद्येश क्या है मोदी जी कहते हैं महान भारत की रतना हो 2047 तक का लक्स रखा सोनिया जी का लक्स राहुल जी को पीम बनाना पवार साब का लक्स बेटी को सियम बनाना ममतादीदी का लक्स बतीजे को सियम बनाना स्टालिन का लक्स अपने बेटे को सियम बनाना लालू प्रसाद जी का लक्स अपने बेटे को सियम बनाना उद्धा उठाकरे का लक्स अपने बेटे को सियम बनाना और मुलायम सिंग जी बेटे को बना कर ही गए अब मुझे एक बात बताईए कारेकरता भाईयो बैनो जिनका लक्स ही अपने बेटे बेटी भती जो का कल्यान हो वो घरीब का कल्यान कर सकता है क्या कभी नहीं कर सकता है जिनका लक्स ही अपने परिवार के लिए सत्ता अध्याना हो वो देश का कल्यान कर सकता है क्या कभी नहीं कर सकता है मित्रो इस देश के अंदर 2G, 3G और 4G पार्टिया है 2G से मतलब आप तू जी गोटाले से नहीं है तू जनरेशन पार्टी थ्री जनरेशन पार्टी फोर जनरेशन पार्टी चार-चार पिड़ी तक नेता नहीं बदलता है चार-चार पिड़ी तक नेता नहीं बदलता है क्यों भई? देश के किसी युवा में कौवत नहीं है वो आगे नहीं बढ़ सकता नाजी वो नहीं बढ़ सकता थोड़ा आगे बढ़ गया तो उसका हस्र कर देंगे कई सारे लोग ऐसे हस्र कियो है भारतिय जनता पार्टी जोइन करकर अज लोग तंत्र की यात्रा में चुझे तेजस्विता का परफॉमंस का विचार का परिश्रम का और ध्रश्टी का वहाँ कोई महत्व नहीं है वहाँ केवल और केवल आप कहां जन में इसका महत्व है मित्रो मैं आज आप सब के माध्यम से देश की जनता को पूछना चाहता हूं अगर भारतिय जनता पार्टी परिवारवादी पार्टी होती तो एक चाह बेचने वाले का बेटा कभी प्रदान मंत्री नहीं बन सकता है लोग तंत्र के अंदर मित्रो लोग तंत्र के अंदर अभरे बहुत जरूरी है, सब को समान अवसर मिले, सब के अंदर इस्वर्दत शक्तियां जो पड़ी हैं, वो इस्वर्दत शक्तियों के अधार पर उसको आगे बढ़ने का मौका मिले, और वो केवल और केवल भारतिय जंता पार्टी में विद्यमान है, और किसी गल में मोदी जी एक घरीब परिवार से गरीब मतलब आप कल्पना नहीं कर सकते इतने घरीब परिवार से इस देश के सनमान ये प्रधान मंत्री बने जिनोंने पुरे विश्व में देश को सनमान दिलाया, गव्रोव दिलाया, प्रस्तापी इस देश की राष्ट्रपती एक जन जाती परिवार से आती, जन जातियों में भी अती पिछडी जातियों में से राष्ट्रपती मूर्मु जी आती है, प्रधान मंत्री जी ने भारतिय जनता पाटी ने एक घरीब आदिवासी की बेटी को महा महीम द्रवपती मूर्मु बना कर सभी आधिवाथो, का संद्मान इस देश का उप रास्टपती एक किसान का बेटा, खेक जोतने वाले का बेटा इस देश का उप रास्टपती बना है मित्रो मैं खुद केह मानता हूँ कि भारतिय जंता पार्टी में बूद का काम करने वाला एक व्यक्ति देश का प्रधान मंत्री भी बन सकता है राश्ट पती जिवें से और यह केवल और केवल भारतिय जंता पार्टी में एस हुलियत पूपलब्द है क्योंकि हमने हमारी पार्टी को लोगतंत्री पार्टी बना कर रखा है मित्रो यह परिवारवादी पार्टी यह जो अपने बेटे-बेटियों के लिए काम करती है वो देश का कल्यान नहीं कर सकती केवल और केवल राश्ट प्रथम के नहरे के साथ आगे बढ़ रही भारतिय जनता पार्टी मोदी जी के नेत्रूत में आगे बढ़ रही भारतिय जनता पार्टी ही देश का कल्यान कर सकती है मित्रो इस देश में जब से हमारा समिधान बना हमारे समिधान के अंदर पंथ निर्पेक्षता को बहुत बड़ा महत्व दिया थे परिदस ये देश आज से नहीं हजारों सालों से पंथ निर्पेक्षता के अधार पर बिन संप्रजाइकता के अधार पर चलता रहा राज्ये का कभी कोई धर्म नहीं होता है सबको अपना धर्म बनाने की मानने की और उसका अनुसरन करने की छुट्टी भी है मुट्टी भी है परन्तु कॉंग्रेस पार्टी ने वोट बेंक की रचना करने के लिए समविदान की उद्दात भावनाव में भी विक्रूती डाल कर पंथ निर्पेक्षता को तुरूष्टी करन की राधनिती से दुसी किया मित्रो मैं आज आप सब के सामने कहना चाहता हूँ एक कॉंग्रेस पार्टी जिसने बगवान स्री राम के अस्तिच्व को नकारा वो एफीडियेट पर नकारा बाद में उनको एफीडियेट वापिस ले तुपल तलाग का कानून जो केवल और केवल महिलाओ को मुस्लिम महिलाओ को उनके अधिकार देने का कानून है इसका आपने विरोध किया यूसीसी जो कॉंग्रेस के समय में ही सम्विदान निर्माता एक लक्स देश के लिए रख कर गए थे उत्राखंड सरकार यूसीसी लाई कॉंग्रेस नहीं इसका भी विरोध किया मित्रो दारा 370 जब सम्विदान बना तब एत्ताई था कि टेंपररी टेंपररी का समटलब है उचीत समय पर उसको हटा देना मगर सत्तल साल तक उचीत समय आया नहीं धारा 370 के कारण कस्मीर के अंदर अलगावाद बढ़ा उग्रवाद बढ़ पाकिस्तान को अंदर पैर रखने की भूमे मिली और 40,000 से ज़्यादा लोग मारे गए मगर तुष्टी करण की रादनिती ने धारा 370 को हटाने ने दिया इस देश की जनता ने मोदी जी को दिशरी बार पून बहुमत दिया पांच अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को समाप्त कर दिया और आज कस्मीर एक नए यूग के साथ आगे बढ़ा पीए भाई पर बैन हमने लगाया तब भी कॉंग्रेस और इंडी अलाइंस के लोगों ने तेड़े मेड़े बयान किये दक्सेन भारत की महान परंपरा तमिल नाडू की महान परंपरा पवित्र सेंगोल को हमने पार्लामेन के अंदर बड़ी पवित्रता से प्रस्तापित किया इसका भी कॉंग्रेस पार्टी और उनके साथियों ने विरोध किया यह जहां भादपा विजयी होती है उन राज्यों को गौहम उत्र स्टेट कहते हैं यह लोग संविदान पर पहला दिकार देश के खजने पर पहला दिकार माइनोरिटी का है यह मान्यता रखने वाले है मोदी जी का कहना है देश के खजने पर पहला दिकार घरीब का है दलीद का है आदिवासी का है पिछले जाके नाइक को Messenger of Peace का Certificate देते हैं बगवातन गवाद के नाम से पूरे सनातन धर्म को बदनाम करते हैं और मित्रो अंतिम चरम सिमा तो तब आ गई जब शाड़े पांच सो साल के बाद इस देश में उत्सव का क्षण आया राम लल्ला का प्रदान मंत्री जी प्राण प्रतिष्टा करने वाले थे राम लल्ला के मंदिर की प्राण प्रतिष्टा में नियास ने कॉंग्रेशियों को भी निमंत्रन बेजा मगर उन्होंने तुरुष्टी करण की राजनिती करना किता है कि माना इसको ठुकरा दिया मैं आज यहां से कॉंग्रेश पार्टी को चेतावन ही देना चादे आपने राम लल्ला की प्राण प्रतिष्टा के निमंत्रन को ठुकरा कर किवल यह इतियासिक पल में हिस्सेदार होने से आप नहीं कत्राये हैं आपके देश के महान बनने की प्रक्रिया से अपने आपको दूर कर लिया है देश की जन्ता इसको देख भी रही है और याद भी रही है मित्रो खैर वो आये ना आये भारतिय जन्ता पार्टी तुरुष्टी करण में नहीं मानती है मैं आज इस महान अदिवेशन के सामने कहना चाहता हूँ किसी भी लोकतांतरिक देश में भी बाउमद समादने अपनी स्रद्धाओं के निर्वाण के लिए इतनी लंबी कानूनी लड़ाई नहीं लड़ी है 75 साल तक हम कानूनी लड़ाई लड़े और संपून लोकतांतरिक तरीके से हमने रामंदि का निर्मान किया इसका संपूर्ण यस हमारे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी को जाता है भाई और में नो एक कॉंग्रेस पार्टी और इंडी अलाइंस वाले एक कॉंग्रेस पार्टी और इंडी अलाइंस वाले हम पर आरोप लगाते हैं कि भारतिय जन्ता पार्टी अस्थीरता फ्यलाती है। मैं तो ज्यादा जवाब नहीं देता हूं। मगर चुनाव का समय आया है। जन्ता के सामने सच रखना चाहिए। मैं आज ये कहने आया हूं कि कॉंग्रेस पार्टी की कभी से जब से इंदिराजी प्रधानमंत्री बनी तब से ना लोगतंत्र में स्रद्दा है ना लोगतंत्रिक तक्रियाओं में स्रद्दा है। इन्होंने नियाईपालिका, बिरोकरशी, मीडिया, चुनावायोग, केग, जैसी सभी सम्विधानिक संस्ताओं का दजियां उडाने का काम किया है इमर्जन्सी यह आपकी ही देन थी साहब आप भूल जाते हो पूरे देश को जैल खाना बना कर रख लिया था पूरा विपक्स जैल के अंदर बन था और आर्टिकल 356 सरकारे तोडने का जो रेकोर्ड आज से मैं बहुत सो समझ कर मेरा स्टेटमेंट करता हूँ आज से सो साल बाद भी कॉंग्रेस पार्टी का रेकोर्ड कोई तोड नहीं पाएगा इतनी सरकारे आपने घिराई मित्रो कॉंग्रेस पार्टी ने 90 बार आर्टिकल 356 का प्रयोग किया पचास बार अकेली इंदिरा घांदी जी ने किया 40 खेत्रिय दलों की सरकार एक कॉंग्रेस पार्टी ने गिराई तीन केंद्र की सरकार चौधरी चरण सिंग, चंद्र सेखर जी, देव गोडा जी और गुजराल ये चार सरकारों को गिराने का काम भी कॉंग्रेस पार्टी ने किया है और मित्रों ये हमें कहते हैं, जुडिय सेरी कोई फैसला देगी, न्याई करेगी तो इस पर टिप्रिणिया करकर जुडिय सरी को डराते हैं, मैं कॉंग्रेस पार्टी को याद कराता हूँ 1973 में तीन वरिष्ट जजों को कुदा कर, जस्टिस सैलत, जस्टिस ग्रोवर और जस्टिस हेगडे को कुदा कर, आपने ए एन ड्रे को सर्वोच नायदिस बनाया क्योंकि आप राइबरील का फैसला आपके खिलाप आ गया था मित्रों हमने कभी जुड़ी सरी के खिलाप इस प्रकार के सड़ी अंतर नहीं किये, मित्रों एक कॉंग्रेस पार्टी इस देश में अस्थीरता की जनक है, और स्थीरता अगर कोई दे सकता है, तो केवल और केवल भारतिये जनता पार्टी दे सकते हैं मित्रों, अभी अभी देश में, हम चुनाओं में जा रहे हैं, हिंसा कहा होती है, मैं आज देश के मिडिया को भी कहना चाहता हूँ, हिंसा की बात आप करते हैं, कौन से राज्यों में चुनावी हिंसा होती है, कौन से राज्य में पोलिटिकल हिंसा होती है, मैं आज देश की जनता को गिनाना चाहता हूँ केरल हमारे 100 से ज्यादा कारेकरता सहीद हो गए 300 से ज्यादा कारेकरता अपाईज हो गए किसका सासन है इंडी अलाइंस का सासन है बंगाल सेक्रो कारेकरता मौट के घाट उतार दिये गए हमेशा चुनाव में धांदली गपले बाजी और हिंसा होती रही थी किसका वहां राज है ममता दिदी का राज है इंडी एलाइंस का राज है बिहार में भी जंगल राज था तब सौसो किलोमेटर दूर मत पेटियां मिलती थी किसका राज था इंडी एलाइंस का राज था कभी रेगिंग नहीं हुआ किस की सरकार थी आप की सरकार थी मित्रो आज भारति जनताप पार्टी के हजारो कारेकता हिंसा की बेट चले कईयोंने तो जानगवाई कई अपाही जो हों कईयों के घर जल गए हम तो हिंसा के भुक्त भोगी है इनसा फिलाने वाला गटबंदन अगर कोई है तो एक कमण्डिया गटबंदन है इंडी एलायंस है भाई और बेनों ये कॉंग्रेस का साशन था आजादी के वक्त कॉंग्रेस ही देश की और से नगोशेत कते हैं तब ही देश का विभाजन और आज भी कॉंग्रेस की विभाजन कारी पर्वती रादनितिक फाइदे के लिए कम नहीं हुए अभी अभी कॉंग्रेस के नेता ने कहा कि इस देश के दो टुकड़े होने चाहिए खुले आम देश के दो टुकड़े करने की बात करते हैं कॉंग्रेस पार्टी इस ट्रेटमेंट से कन्नी भी नहीं काटती है, यह बताता है कि कॉंग्रेस पार्टी इसका समर्धन करती है। कॉंग्रेस के नेता पाकिस्तान में जाकर मोदी जी को हठाने के लिए पाकिस्तान की मदद मागते हैं पाकिस्तान की मदद मागते हैं जब दारा 370 मोदी जी ने हठाई राउल गांटी का 370 के समर्दन में जो बयान था वो पाकिस्तान ने United Nation में सर्म करो सर्म करो कॉंग्रेसी आपके देश के खिलाप आप विदेश में जाकर बोलते हो देश के प्रदान मंत्री देश की संसद देश के लोगतंत्र की निंदा विदेश में जाकर करते हो और धारा 370 जैसे ही महतपून चीज को आपने पाकिस्तान को UN में हत्यार देकर देश दुरो का एक उदारन सेट किया है मित्रो और मैं देश की जनता को कहता एक विबाजन कारी प्रवती जो आजादी के वक्ती वो आज भी वहाँ पर है उसमें कोई परिवर्तन नहीं हूँ मित्रो अभी अभी कोंग्रेस के सहजादे को किसी ने एक भासन लिखकर दे दिया है उनका ताय है हर भासन वो 9 मेने तक बुलते ही रहेंगे 9 मेने के बाज स्कृप बदलता है इतना है उनका अभी उनके हाथ में OBC का भासन की जिन्ने थमा दिया है हर जगे OBC पूते है हर सवाल OBC के लिए कर दो मैं इनको कहना चाहता हूँ भाई अच्छा ट्यूटर रख लो अच्छा सिक्सक रख लो और कॉंग्रेस पार्टी ने OBC के लिए क्या किया है उसका जराध्यान कर लो आप जो बोल रहे हो वो आपके ही खिलाब जा रहा है मैं आज आप सभी को बताना चाहता हूँ 1957 में काका साहिब कालेकर कमिटी ने पिछडों के लिए रिपोर्ट दिया कॉंग्रेस पार्टी ने इसको कभी इंप्लिमेंट नहीं किया मंडल आयोक बना 1980 में मंडल आयोक को इंदीराग गांदी ने ठंडे बस्ते में डाल दिया 1990 में जब इंप्लिमेंट एंशन की बाड़ी आई विपस के नेताय नाते राजीव गांदी ने पार्लामेंट में इसका विरोध किया और मित्रो ओडिसा में और जवालाल जी जातिवादी सर्वे का विरोध किया था और भारतिय जनता पार्टी ने क्या किया मैं पिछडा समाज की बात करता हूँ बड़े गवरव के साथ बात करता हूँ मित्रो हमने इस देश को गवरव होई इस तरसे अतीप पिछड़ी जाती का प्रधान मंत्री देने का काम भारतिय जनता पार्टी ने आज डेश में पहला मंत्री मंडल ऐसा है मोदी जी का जिसमें 27 मंत्री OBC है राज्यो को OBC की सूची का संसोधन करने का अधिकार मोदी जी ने दिया केंड्रिय विद्याले नवदय विद्याले सैनिक स्कूल और मेडिकल एंजिनरिंग के डाखलों में 27 प्रतिसा तारक्षन पहली बार नरेंद्र मोदी जी ने दिया OBC की चात्रवुत्ति में ते 30 प्रत्सत की वृद्धी नरेंद्र मोदी जी ने की IIT में OBC शात्रों की ट्यूशन भी को माप करने का निने देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किया NEIT की परिक्सा में OBC बच्चों का पहली बार अगर आरक्षन हुआ तो नरेंद्र मोदी जी ने किया पेंट्रोल पंप और घेस की एजन्सियों में सताईत प्रतिसत पिछड़ा वर्ग को आरक्षन देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया और जितनी भी जितनी भी गरिब कल्यान की इसकी में बनी है उस सब में सबसे बड़ा बेनिपिचरी अगर कोई है तो दलीत पिछड़ा और OBC भाई है राहूल गांधी आप हमें क्या OBC का कल्यान सिखाते हो हम तो समाज के हर वर्ग को साथ में लिकर चड़ते है जो पिछड़ा है उसको ज्यादा मिलता है जो अकड़ा है वो अपने आप अपना शेहर जाने देता है मोदी जी ने इस देश की जनता का ठाहवान किया जीँको सूख है, समपति है इस्वर की कृपा है वो अपनी गयास की सबशिड़ी छोड़ दे दो करोड से जादा लोगों ने गयास की सबशिड़ी अपने आप याद करी मोदी जी ने करोडों गरीबों को क्रिव अपको शुक्याश्प देने का काम किया मित्रो मोदी जी ने दस साल के अंदर जातिवाद, परिवारवाद, ब्रष्टाचार, तुरुष्टी करण को समाप्त कर दिया इसके आधार पर रादनिती करते थे इसके आधार पर अपनी रादनिती को आगे बढ़ा थे उनका स्वपन ये चार आधारों पर सत्ता ध्याने का स्वपन मोदी जी ने चूर चूर करकर रख दिया अब इस प्रकार के कलुशित मेंडेट वो प्राप्त नहीं कर सकते हैं आज दस साल में देश महान भारत विक्सित भारत का स्वपन लेकर आगे बढ़ रहा है दूर दूर तक सत्ता प्राप्तिक की संभावना आज गमन या गटमंडन को नहीं देखती है इसके लिए वो लोग डिनायल मोड में आ गए हर चीज में विरोध करते हैं दारा 370 और पेस्ट और महिलाओं को धिकार देने के कई मोके आए विरोध करते रहें तीन तलाग का विरोध किया ओवी सी कमिशन का विरोध किया कस्मीर में गुर्जर, बकरवाल, पहाडी, वालमिक्यों को रिजर्वेशन देने का विरोध किया नारी सक्ति वंदन अधिमियम में भी कई सारे व्यवधान खड़े किये हिंदू सरनाथियों को नागरिक्ता देने का सेख, सिये का बिल इसका विरोध किया एक दे से टेक्स, जी एश्टी का विरोध किया दलिग को राश्ट्रपती बनाना, आदिवासी को राश्ट्रपती बनाना, आपने आम सहमती नहीं हो ने दी सर्जिकल स्ट्राइक और एश्ट्राइक करकर मोधी जीने भारत की सैना के पराक्रम को पूरी दुनिया में प्रस्तापी आतंक बात के सामने एक कड़ा महसेद दिया आपने उस वक भी राहुल बाबा आपने उस वक भी देश से साक्ष मागे थे सर्म करो सम्ण करो सेना के जवान की सहादत पर आप साक्ष मागते हो मित्रो भारत ने वैक्सिन का निर्मान किया सो से ज़्यादा देशों में हमारा वैक्सिन गया वैक्सिन के माध्यम से आज 140 करोर का देश कोरोना से सुरक्सित हुआ उसको भी मोधी वैक्सिन करकर आपने बदनाम करने का प्रयास किया मगर देश की जनता ने भी आज भी कोई वेक्सिन लेने जाता है तो कहता है मोधी वेक्सिन दे दो भाई मेरी इम्मिनिटी खतम होगा डिजिटल एकोनोमी डाइरेक्ट बेनिफिट ट्रांस्पर इसका विरोध किया नई संसद बनाई इतनी भव्य संसद देखकर अग पूरी देश की जनता पुलकी थे गवरानवी थे इसका भी आपने विरोध किया कर्तव्यपत बना आपको राजपत नाम अच्छा लगता था कर्तव्यपत का भी विरोध किया बारत मंदपम में कौट से उसको रोकने का प्रहास किया यसो भूमी को भी रोकने का प्रहास किया डाटा प्रोटेक्शन का विजनरी बिल इसका भी विरोध किया और अंत में रामलला की प्राण प्रतिष्टा का भी आपने विरोध किया एक कॉंग्रेस डिनायल बोर्ड में आ चुकी, पूरे देश की जन्ता को मैं कहना चाहता हूँ, पांच साल का पारलामेंट के अंदर कॉंग्रेस का हिसाब किताब निकालिये, इन्होंने पारलामेंट के अंदर सोर सराबे और बहिसकार के अलावा कुछ नहीं किया, हम भी वि अच्छा है, उसका समर्थन करते थे, और आपके ब्रष्टाचार को भी हमने उजाघर किया, अगर आपने, क्योंकि ब्रष्टाचार है नहीं, बाहर जाना ही उचीच समझा, मित्रो, इंडी अलायंस, अहंकार से यूग थे, वो सहन ही नहीं कर सकते, वो ऐसा मानते हैं, कि देश का प्रधान मंत्री वो ही बन सकता है, जो बड़े परिवारों से आथा, वो सहन नहीं कर सकते, एक गरिब मा का बेटा, अदेश का प्रधान मंत्री बेनकर देश को चला रहा है, यह हंकार, उनको भारतिये जनता पार्टी के खिलाप खड़े, यह परिवार बादी रा पर चलाने का काम किया मैं पूरी सूची बोलना नहीं चाहता मित्रो पॉलिसी पेरालिसी हो गया ऐसी पुरी दुनिया मनमोहन सिंग सरकार को कहती थी आज मोधी सरकार ने हर चेतर की 40 से ज्यादा पॉलिसी बना कर पॉलिसी के आधार पर शासन कैसा हो सकता है उसका उदान बारत मता की मित्रो मैं और आप हमारे नेता के वखान करें पत्रकार भी कहेंगे गवंडिया गटवंदन भी करेगा आपको ऐसा ही करोगे मगर मैं आदेश की जनता का भी दन्यवाद करना चाहता हूँ आपने बार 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 भारतिये जनता पार्टी को आसिरवाद देकर मोधी जी को आसिरवाद देकर अपना समर्थन देता है आदेश के सत्तर राज्यों में सेवेंटीन स्टेट्स में एंडिये की सरकार हैं अठावन प्रतिसद हिस्से पर जिसमें सतावन प्रतिसद आबादी है वहां एंडिये का रूल है गुजरात में हम लगातार छे चुनाव जीते मध्यप्रदेश में 21 सालों से साचन में हैं गोवा में तीन बार जीते उत्रप्रदेश में दो बार जीते उत्राखंड में दो बार जीते हरियाना में दो बार जीते अरुनाचल में दो बार जिते आसाम में दो बार जिते तिरुपुर्वा में दो बार जिते मनिपुर में दो बार जिते और 36 गड़ोर राजस्तान में भी तीन तीन टम तक मेंडेट मिला था और फिर चे चोथा मेंडेट 36 गड़ और राजस्तान की जनता ने दिया है बिहार, महराश, मेगालाई, नागालेन और सिक्किम वहाँ एंडिये को बाहर बाहर आशिरवाद मिला मित्रो यह जनादेश जो है वो मैं मानता हूँ मोदी जी का परिश्रम मोदी जी की नित्या मोदी जी के पर्फोर्मंस पर 140 करोड की जनता का ठपा है जो इंडिये अलाइंस को नहीं भी भाई भाई और बैनो मैं अंत में इतना कहना चाहता हूँ अभी अभी इंडिये अलाइंस वाले के जो नेता है कॉंग्रेस पार्टी एक भारत जोडो यात्रा निकले तोड़ना तो निवेदन तो आपके भारत तोड़ने के भारत जोडो यात्रा लेकर निकले मैं उनको कहना चाहता हूँ किसी भी पार्टी के कारेक्रम और यात्रा है रादनितिक कारेक्रम वो पार्टी का परिचे करा दे कॉंग्रेस पार्टी आजादी के बाद जितने भी अंदोलन किये सत्ता में वापिस आने के लिए कि भारतिये जनता पार्टी का 1950 से इत्यास है हमने जब भी अंदोलन किये देश के लिए किये सिधान्तों के लिए किये सबसे पहले जम्मु कस्मीर के लिए सामाप्रसाद मुकर्जी सहीद हुए हमने 370 हटाने का अंदोलन किया गोवा बचाओ का अंदोलन भारतिय जनता पार्टी ने किया कच्छ का सत्यागर भारतिय ने जनता पार्टी ने किया गव होत्या पर प्रतिबन लगाने का अंदोलन जनसंग ने किया आपात काल के विरोध में हम लड़े आसाम में गुश पेटियों के खिलाप हमने पुरे देश को मोबिलाइस किया राम जन्ममुवी का अंदोलन भी केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी ने किया प्रस्टाचार के खिलाप अडवानीजी के नेतुरत में हमने आवाज उठाई तेलंगाना अंदोलन भी भारतिय जनता पार्टी ने किया और सबरी माला का अंदोलन भी भारतिय जनता पार्टी ने किया हमारी पार्टी ने कभी भी सत्ता प्राप्त करने के लिए अंदोलन नहीं किये है, जनता के परेशानियों के लिए, सिद्धान्तों के लिए किये है और देश को सुरक्सित, अब हम सब ने देश की जनता के सामने जाना है। देश की जन्ता को स्पष्ट बताना पड़ेगा एक और ये परिवारवादी पार्टियां है और दूसरी और एक घरीब मा का बेटा इस देश का प्रधान मंत्री बना है आप किस को पसंद को एक और साथ साल से ब्रस्ट्राचार की घंगा जिस पार्टी से बहती है वो कॉंग मेरेस पार्टी है और दूसरी और तेईस साल से सासन में होने के बावजुद भी कपड़े पर एक भी दाग नहीं लगा ऐसे नरेंद्रम होती है एक और तुरुष्ट्री करन की रादनिती करने वाला एक घमड या गट बंदन है और दूसरी और राष्ट्र भक्ति और समर्पित करकर पूरा जीवन दे कर काम करने वाले विक्ति है एक और एक और हर साल तीन महिने विदेश में वेकेशन करने वाला नेतूतों है और दूसरी और तेईस साल से एक भी छुप्टी न देने वाला कर्तूत वान देती है दूसरी और युग दरश्टा नेता के नेत जो तुमें महान भारत की रचना को आगे बढ़ाने वाली भारतिय जन्ता पार्टी है, देश की जन्ता को हमने बताना पड़ेगा, घर-घर जाना पड़ेगा, मित्रो मोदी जी ने आजादी के अमरुत महोचसव के वर्स में हर भारतिय के मन में देश भक्ति की भावना गरुत की हर युवा को आजादी के अंदोलन से वाकीब कराया है, और 75 वर्स की सारी सिद्या, इरिस्पेक्ट्यो पार्टी देश की जन्ता के सामने रखी है, और सबसे बड़ी बात, आजादी के बाद, जब अमरुत काल में सताब्दी तक पहुंचेंगे, तब महान भारत की रचना का संकल्प मोदी जी ने 140 करोड की जन्ता के मन में प्रत्यार उपन किया है, बहुत बड़ी बात है, एक सामुईक संकल्प और संकल्प को सिद्ध करने का सामुईक पुरुसार इतने बड़े देश में जागरूत कोई और ही ही कर सकता है, मित्रो हमारा नेता सम्व दनसिल हम सब जानते हैं, जन्ते की जन्ता की तकलिफों को चानते हैं, जन्ता की भावना को समद्ध एक युग जरश्टा नेता है, वो करमते कठोर परिश्रम करते हैं, कठोर निने लेने बेबी पीछे मूड कर नहीं देखते हैं, चीन के सामने सिना तान कर खड़े रहते हैं और पाकिस्तान के घर में गुश कर सर्जिकल स्क्राइब दी करते हैं, नोट बंदी, गरिबों के कल्यान के लिए, नोट बंदी, यही नेत्रुत्वन की विश्व मित्र की भारत की चबी भी हमारे नेता ने ही बनाई, वैक्सिन के माध्यम से सो से ज़्यादा देशों क कोरोना काल में उन्होंने बड़ा मात्रु सक्ति को भगवान की तरह भक्ती से पुजा करने वला नेत्रुत्व बहुत सालों बाद देश को मिला है, विधान सभा और संसद में ते 30% द्रिजर्वेशन, ते 30% द्रिजर्वेशन नारी सक्ति वंदन अधिनियम से नरेंद्र म मोदी जी ले लिया है, और जाती की कल्पणा जो सद्यों से इस देश में थी, इसको समाप्त करकर घरीब, युवा, महिला और किसान ये चार वर्ग को समाहिद करकर साच अर्थमे सम्विदान की स्पिरिट को मोदी जी ने नीचे उतारा है, नीचे टक उता है, मैं मोदी ज को जानता हुए मोधी जी दिपक की लौ की तरह है जो खूद जलकर अंधेरों को काटने का काम करते हैं जिस तरह से जिस तरह से दिपक की लौ कभी नीचे नहीं जा सकती उस तरह से मोधी जी का काम और विचार भी उद्वगती वारले हैं वो कभी नीचे की और नहीं आ सकते और मुझे विश्वास है कि मोदी जी के ये उद्वगती वाली सोथ, उद्वगती वाली करमट्ता और उद्वगती वाले परिश्रम से ही ये देश 2047 में महान भारत बनेगा, विक्सित भारत बनेगा और पूरी दुनिया गवरों से देखती रहेगी भारत मारात की जलहल होत हुई छबी को और सनमान करेगी एक और मेंडेट देश की जनता के सामने बड़ी विनम्रता के साथ मांगे कि हमारा उद्देश केवल और केवल एक सो चालीस करोड की जनता की सेवा करना है और देश को महान करना है और वो केवल और केवल नरेंद्र मोधी जी कर सकते हैं और को कोई नहीं सोब इस प्रस्ताव को आप सभी लोग पूरे देश में लेकर घर-घर जाएंगे ऐसा मुझे विश्वास है अन्प में फीर से एक बार दोनों हाथ उटाकर प्रचंड वाज के साथ भारत मा का जहिकारा लगाएंगे बोले भारत मता की भारत मता की भारत मता की भा प्राएंगे वाजने साथ तnot का इब करिए भारत मता की भारत मता की भारत मता की भारत reflects बिल्चन का रारत मता की बाद़ तो किल्ली उटाकर अइना सम Moreba के उन्या है बवाला स्कूरा की अग Mail